नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देख रहे हैं Agriculture Farming. किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे फसलों में लगने वाले सभी प्रकार के कीटों के लिए Insecticides India limited की nuvan kitnashak के बारे में। और nuvan कीटनाशक को सभी प्रकार की फसलों और सब्जियों में चूसने और चबाने वाले कीटों को Control करने के लिए इसकी Spray कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम nuvan kitnashak के बारे में पूरी Detail में बात करेंगे कि nuvan kitnashak कौन-कौन सी फसलों के कौन-कौन से कीटों को Control करता है, इसमें Technical क्या है, इसकी मात्रा क्या है, इसका रिजल्ट कितने दिन का है, इसकी कीमत क्या है और वीडियो के अंत में लेवल ऑफ टॉक्सिसिटी के बारे में भी बात करेंगे कि ये दवा कितनी जहरीली है। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबा दीजिए ताकि खेती से संबंधित नई नई वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करेंगे कि nuvan क्या है। nuvan एक कंटैक्ट एंड स्टमक एक्शन वाली इंसेक्टिसाइड है। मतलब ये सभी प्रकार के कीटों को सीधे संपर्क में आने पर या Spray वाले पौधों को खाने के बाद कीटों का नर्वस सिस्टम ब्लॉक हो जाता है, जिससे कीटों की मृत्यु हो जाती है। और इसमें Technical है dichlorvos 76% EC। EC का मतलब इमल्सीफिएबल कंसंट्रेट, ये लिक्विड फॉर्म में होता है। और dichlorvos का उपयोग कीट नियंत्रण के लिए food storage areas, green houses, इसके अलावा dichlorvos का उपयोग कभी-कभी वर्क प्लेसेस मतलब कार्यस्थलों और घर के आसपास कीट नियंत्रण के लिए किया जाता है। और अब बात करते हैं कि nuvan kitnashak कौन-कौन सी फसलों के कौन-कौन से कीटों का Control करता है। तो किसान भाइयों, nuvan kitnashak धान की फसल में पत्ता लपेट, बीपीएच मतलब ब्राउन प्लांट हॉपर और आर्मी वॉर्म को Control करता है। गेहूं की फसल में कैटरपिलर्स को Control करता है। गन्ने की फसल में पायरिला को Control करता है। मूंगफली की फसल में रेड हेरी कैटरपिलर को Control करता है। सोयाबीन की फसल में लीफ ईटिंग कैटरपिलर को Control करता है। सरसों की फसल में पेंटेड बग को Control करता है। सूरजमुखी की फसल में कैटरपिलर, कैबेज लूपर और सेमी लूपर को Control करता है। सेब की फसल में जिप्सी मॉथ को Control करता है। इसके अलावा आप इस दवा का प्रयोग घर के चारों तरफ खरपतवारों में जो मक्खी, मच्छर, अन्य प्रकार के कीटों को Control करने के लिए कर सकते हैं। और Spray करते समय ध्यान रहे कि किसी भी जानवर पर Spray ना गिरे। और अब हम बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो किसान भाइयों, इसकी मात्रा है 30 एम एल पंद्रह लीटर पानी के लिए। और आप Spray में डेढ़ सौ से 200 लीटर प्रति एकड़ पानी का ही प्रयोग करें। और इसका रिजल्ट 10 से 12 दिन तक रहता है। और इसका पैकिंग साइज आता है 100 एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल और 1 लीटर। और 1 लीटर पैक की कीमत है 900 रुपये। और वैसे आजकल सब्जियों में डालने के लिए nuvan से भी अच्छे अच्छे कीटनाशक आ गए हैं। और कुछ किसान भाइयों का कहना है कि nuvan kitnashak के बारे में Detail में वीडियो बनाइए।
और nuvan कीटनाशक कई जगह बैन हो गई है और कई जगह बैन होने वाली है, इसलिए इस दवा का बहुत ही सावधानी से प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि ये कीटनाशक रेड लेवल में आती है। और आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपके वहाँ nuvan मिलती है या नहीं। और कुछ किसान भाइयों के ये भी सवाल थे कि धान की फसल में बीपीएच के लिए nuvan कीटनाशक डाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप nuvan को किसी भी बीपीएच को Control करने वाली सिस्टमिक कीटनाशक के साथ डाल सकते हैं, जहां पे बीपीएच का अटैक बहुत ज़्यादा हो गया है, क्योंकि ये कॉन्टैक्ट बेस्ड कीटनाशक है, जिससे nuvan की Spray करने के तुरंत बाद बीपीएच इसके संपर्क में आते ही समाप्त हो जाएगा। मगर आप nuvan का इस्तेमाल शाम के समय ही करें, ठंडे टाइम पे, क्योंकि ये दवा बहुत तेज़ होती है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को nuvan कीटनाशक के बारे में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। और किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।